हेलो, हाय, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ बहुत अच्छे होंगे, बहुत शांत होंगे, मेडिटेशन कर रहे होंगे, योगा स्ट्रेचिंग ज़रूर करते होंगे सुबह उठकर, और पॉजिटिव अफर्मेशंस अपने लव्ड वंस के लिए या ट्विन फ्लेम जर्नी में हैं तो उन्हें ज़रूर भेजते होंगे, बहुत खुश रह रहे होंगे। और ऐसा नहीं है तो प्लीज़ ऐसा करना शुरू कर दीजिए और आप हमेशा खुश रहेंगे। आज हम बात करने जा रहे हैं डबल वन डबल वन की। इलेवन जो है यानी कि डबल वन, वो एक मास्टर नंबर है और डबल वन डबल वन यानी कि मिरर नंबर है। इलेवन का मिरर इलेवन हो गया तो सामने दोनों एक साथ आएंगे डबल नंबर, तो वन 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 दिखाई देंगे। जो असेंडेंट मास्टर हैं जैसे क्राइस्ट हैं, बुद्धा हैं एक्सेट्रा, वो हमें रास्ता दिखा रहे हैं डबल वन डबल वन दिखाकर कि अब हम डिवाइन फ्रिक्वेंसी और डिवाइन एनर्जी में आ चुके हैं। इस तरह के नंबर्स पर मैं और भी सीरीज़ बनाऊंगी जिन्हें क्वाड्रपल डिजिट एंजल नंबर्स कहते हैं। इनके मीनिंग्स देखकर आपको जस्ट एक्शंस लेने हैं। इनके मीनिंग्स देखकर, समझकर या इन नंबर्स को जब भी आप देखें थैंक्स गिविंग रहें उस समय। Thank you God, thank you so much for this, thank you so much for that. इस तरह से आप अपने जो भी आपके पास है वो ईश्वर के लिए उस समय उन नंबर्स को देखकर धन्यवाद करें। कोई भी नंबर देखें तो भी, जिन नंबर्स को ज़्यादा देखते हैं उनके लिए धन्यवाद करना ज़रूर चाहिए, क्योंकि ईश्वर या एंजल्स आपको आपके पास ही नज़र आते हैं, आपके पास ही होते हैं, बस हमें इन आँखों से दिखाई नहीं देते। ये जो हम थ्री डी वर्ल्ड को देखते हैं ना, तो जो मैं बार बार कहती हूँ, जो दिखाई नहीं देता ना वही सब कुछ है। प्यार दिखाई नहीं देता, ईश्वर दिखाई नहीं देता, वही सब कुछ है। ठीक है, तो हमें करना क्या है? ईश्वर पर ध्यान रखना है, ईश्वर को धन्यवाद करना है, अपनी डिवाइन फ्रीक्वेंसी में रहना है। आपको पता ही होगा कि हम सब एनर्जी हैं, पूरा यूनिवर्स एक एनर्जी है, सब जगह मूवमेंट हो रही है। जब भी आप इलेवन इलेवन देखें तो लाइफ के पर्पस पर ध्यान दें। एक्चुअली ये नंबर आपको तब दिखता है जब आप लाइफ में कोई मेजर डिसीजन लेने जा रहे होते हैं, कोई बहुत बड़ा डिसीजन आप लेने जा रहे हैं, कोई बड़ा निर्णय लेने जा रहे हैं कि जिससे कि आपकी ज़िंदगी बदलने वाली है, वैसा कोई निर्णय आप लेने जा रहे हैं, तब आपको ये नंबर दिखाई देता है।
कोई बहुत बड़ा मूव करने की प्लानिंग करने जा रहे हैं, कुछ मूवमेंट हो रही है आपके जीवन में, कहीं शिफ्टिंग का सोच रहे हैं, कुछ बहुत बड़ा जो आज तक ज़्यादातर लोग नहीं करते हैं, तब आपको ये नंबर दिखता है। या किसी को यस आई डू कहने वाले हैं, यानी कि जैसे किसी रिलेशनशिप में yes I am in this relationship, इस टाइप का कुछ फील हो रहा है, या किसी प्रोजेक्ट में आप हाथ डालने वाले हैं, कोई बहुत बड़ा प्रोजेक्ट में आप यस करने वाले हैं, उससे पहले आपको डबल वन डबल वन दिखाई देता है। इसका मतलब ये भी है कि जब आप सोशल मीडिया पर लाइक्स, सब्सक्राइब या कमेंट्स पर ज़्यादा ओवर थिंक करने लगते हैं ना, मान लीजिए आपने अपना कोई यूट्यूब चैनल बना रखा है या फिर आप किसी यूट्यूब चैनल पर कमेंट करते हैं, फिर आप ये सोचने लगते हैं कि मेरे कमेंट को देखा गया है कि नहीं, मेरे कमेंट्स को कितने लाइक्स मिले हैं, इस तरह पर ज़्यादा थिंकिंग करते हैं, यानी कि ओवर थिंकिंग करते हैं। देखें कि दूसरे के चैनल के कितने सब्सक्राइबर हो गए या मेरा चैनल में कितने सब्सक्राइब्स हो गए, कितने लाइक्स मिले हैं मेरे आ, वीडियो को, या देखें दूसरे की वीडियो में कितने लाइक्स मिले हैं। इस चीज़ में अगर आप वीडियो देखने से पहले ही दूसरों की वीडियो में इस तरह से ध्यान देखते हैं, यानी कि कैलकुलेटिंग में लगे रहते हैं, कैलकुलेटिंग मैनर में लगे रहते हैं, तब एंजल्स आपको ये नंबर दिखाकर कहना चाहते हैं कि आपका सेल्फ वर्थ आपके लाइक्स या डिसलाइक्स से नहीं है, आपके सेल्फ लव से है। आपका सेल्फ लव मायने रखता है, आपका इनर वर्क मायने रखता है। आपको इन नंबर्स के पीछे नहीं भागना। कौन आपसे प्यार करता है, कौन नहीं करता, किसने लाइक किया, किसने डिसलाइक किया, कितने शेयर्स हो गए, ये आपकी ड्यूटी नहीं है। ये सारी ड्यूटी तो ईश्वर संभाल रहा है, यूट्यूबर संभाल रहा है, जो जो यूट्यूब बना रहा है, जिसने यूट्यूब बनाया है वो संभाल रहा है। वो आपको ईमेल सेंड कर देता है हर महीने कि जी इतने इतने ये ये हो गए, पढ़ो, थैंक यू कहो, साइड हो जाओ। अपना काम है इनर वर्क करते रहना, अपना बेस्ट देना, बस। इसलिए ये इलेवन इलेवन आपको तब दिखता है। तभी बहुत से क्वेश्चंस ऐसे आते हैं कि मुझे बार बार इलेवन इलेवन क्यों दिख रहा है, जबकि मैं तो अवेकन हूँ और मैं अपना इनर वर्क भी करता हूँ, तो फिर भी क्यों दिख रहा है। इसका मतलब एंजल्स आपको awakening के बाद भी ये नंबर दिखाकर कहना चाहते हैं कि अपने ड्रीम्स या ल्यूसिड ड्रीम्स को डिकोड करना सीखें। एंजल्स आपको कह रहे हैं ड्रीम्स को देखें, उसका मतलब जानें, कहीं से पूछें, पढ़ें, देखें और उस पर अटेंशन क्रिएट करें, ध्यान दें उस पर, क्योंकि ड्रीम में जो colours, shapes, animals, family, friends ये सब दिखते हैं ना, तो इनका कुछ ना कुछ यूनिवर्सल मैसेज होता है। अब यूनिवर्सल मैसेज क्या है वो जानने के लिए आपको इन अपने ड्रीम्स को तो डिकोड करना ही पड़ेगा, उसके बारे में कुछ ना कुछ एक्सप्लोर करना ही पड़ेगा। तो कुछ ना कुछ यूनिवर्सल मैसेज देते हैं कि what should be your next step in waking life.
नंबर्स दिखाने का मतलब ही यही है कि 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 अब आपको करना क्या है। देखा, करना क्या है। इसलिए मैं कह रही हूँ, हर वीडियो में कहती हूँ, हर बार कहती हूँ कि ह्यूमन बीइंग का काम है कर्म करते जाना, एक्शन लेना, कुछ करना क्या है, टू डू समथिंग। पहले अपने लिए कुछ कीजिए, तभी आप परिवार के लिए करेंगे, तभी आप सोशल, सोशल बीइंग्स के लिए करेंगे, सोसाइटी के लिए करेंगे, तभी आप देश के लिए और दुनिया के लिए कर सकते हैं। पहले अपने लिए तो कीजिए। जो अपने आप को ही नहीं साध सका वो दूसरे को क्या साधेगा? जो अपने आप को ही कंट्रोल नहीं कर सका वो दूसरे को क्या कंट्रोल करेगा? अगर आप अपनी ओजस शक्ति को कंट्रोल नहीं कर पाए तो आप कैसे कह सकते हैं कि आपका डीएम आपको, अ, आपको फिजिकल होने के लिए डिमांड कर रहा है, अब क्या करूं? आई बात समझ में? इलेवन इलेवन दिखाने का मीनिंग है कि एंजल्स आपको कह रहे हैं कि फाइव डी और थ्री डी में बैलेंस बनाकर चलना होगा आपको। आपको जब फाइव डी एनर्जी समझ में आ गई है, फिफ्थ डायमेंशनल एनर्जी क्या है आपको समझ में आ गई है, तो थर्ड डायमेंशनल में रहना है। जिंदा तो हैं, जिंदा तो हैं हम, बॉडी में तो हैं ही, तो काम तो यहीं करने हैं। फाइव डी में है तो ये थोड़ी कह सकते हैं हमने दुनिया छोड़ दी। कर्म, कर्म तो यहीं करना होगा ना, क्योंकि खाना पीना भी थ्री डी के अंडर ही आता है। फाइव डी में रह के अब भूखे प्यासे तो नहीं रह सकते, रहना यही है, सारे कर्म यहीं करने हैं, पांच, पांचों तत्वों को यहीं भोगना है हमने तो। लेकिन उसके साथ साथ ईश्वर का ध्यान रखना है, फाइव डी में रहना है। कि इसलिए कहती हूँ, बार बार कहती हूँ, कर रहे हैं कि नहीं आप? मैं यही कह रही हूँ कि हर बार जो भी आपको पांचों इंद्रियां मिली हैं, इन पांचों इंद्रियों के लिए धन्यवाद कीजिए, अपने आप को जितेंद्रिय बनाइए, सारी इंद्रियों को जीतने की कोशिश कीजिए। सारी इंद्रियों को आज तक कोई नहीं जीत पाया भीष्म के अलावा, महाभारत में कहते हैं। तो चार तो जीतिए, तीन तो जीतिए, दो, चलिए एक जीत लीजिए। एक अपना सेक्स सब्लिमेशन पे काम कीजिए, नो फैप करके वीडियोस देखिए, ओजस शक्ति जिसे संस्कृत में कहते हैं, अपनी सेक्सुअल एनर्जी को क्रिएटिव साइड में बदलिए। एक काम कर लीजिए बस, इस एक शक्ति को समझ लीजिए अपनी, एक शक्ति से ही दुनिया बदल जाएगी आपकी। देख लीजिए, कहना मान लीजिए प्लीज़, कुछ नया करके दिखाइए, कमेंट बॉक्स में लिख के दिखाइए फिर कि मैंने इतने दिनों में ये सारा काम कर डाला, ये एक शक्ति को मैंने अपना कंट्रोल किया। सो डोंट कंट्रोल अदर्स, पहले अपने आप को कंट्रोल कीजिए, दूसरा कभी कंट्रोल नहीं होता है।
एंजल्स आपको कह रहे हैं कि स्पिरिचुअल कॉन्टेक्स्ट में काफ़ी बड़ा चेंज आ रहा है आपका। स्पिरिचुअली काफ़ी आप हाई हो रहे हैं, ग्रैंड स्केल पर चेंज आ रहा है, यानी कि आई ओपनिंग का मैसेज है इलेवन इलेवन। दूसरों की लाइफ को अपलिफ्ट करने का टाइम है। इलेवन इलेवन मीन्स आप स्पिरिचुअली हाई हैं, आप फाइव डी को समझ पा रहे हैं, आप इस दुनिया को समझ पा रहे हैं कि ओ yes, three D is illusion, everything is illusion. माँ बाप, भाई बहन, पैसा, मटीरियल, जॉब और your partner, everything is illusion. ये आप समझ रहे हैं, मैं भी समझती हूँ, मेरा रीयूनियन हो चुका है, लेकिन रहना यही है ना, तो रहना इनके साथ ही रहना, खाना सोना पीना है, लेकिन ईश्वर का धन्यवाद में रहो तो ये चीज़ का बैलेंस हो जाएगा। थ्री डी एंड फाइव डी का बैलेंस इसी तरह से होगा, ठीक है ना। और नंबर फोर, किस तरह से इलेवन इलेवन आपको एंजल्स साइन दे रहे हैं? एंजल्स आपकी अपनी सच्चाई से रूबरू करवा रहा है। डीप सोल सर्चिंग कीजिए, डीप सोल सर्चिंग वो मेडिटेशन के थ्रू ही होगी। मेडिटेशन एक बहुत बड़ा हवा या डर वा-, डरने वाली चीज़ नहीं है, या बहुत प्रैक्टिस की ज़रूरत नहीं है, कहीं से ए बी सी डी इसका सीखने की ज़रूरत नहीं है। एकांत में जाइए, शांत रूम में जाइए, बैठ जाइए। बैठना ही आजकल बहुत मुश्किल है। अपने आप के साथ चुपचाप सीधे बैठना कुछ देर के लिए, अपनी सांसों को आते जाते देखना, गिनना, यही बहुत बड़ा चैलेंज है आजकल की लाइफ में। करके देखिए एक बार, छोटे से शुरुआत कीजिए, थोड़े टाइम के लिए शुरुआत कीजिए, अपने आप को टारगेट तो दीजिए, एक महीने, एक, एक मिनट का, दो मिनट, पाँच मिनट। आज मैं पाँच मिनट मेडिटेशन में बैठा, कल आप दस मिनट बैठिए, शाम को फिर दस मिनट बैठिए, एक दिन में ट्वेंटी मिनट्स हो जाएंगे, फिर नेक्स्ट डे और बैठिए। इसको हमेशा बढ़ाते नहीं जाना है, ये कुछ टाइम के बाद आपके अंदर ईश्वरीय तत्व आ ही जाता है, आप खुद ही मेडिटेट होने लग जाएंगे, आपकी बातें, आपकी चाल, आपकी ढाल सब मेडिटेट हो जाएगा, आप खुद ही प्यार बन जाएंगे, आपको प्यार ढूंढने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। समझ रहे हैं ना बात? इलेवन इलेवन देखने का मतलब ही यही है कि अपनी सारी गलतियां एक्सेप्ट करो और आगे बढ़ो। गलतियों का मतलब ये नहीं है कि आपने उसको कुछ गलत कह दिया, ये आपकी गलती होगी, आपने कुछ पाप कर दिया, वो आपकी गलती होगी। गलती ये है जानने का मतलब कि आपके अंदर बिल्कुल डीप गहराई में क्या है और कुछ गलत, जैसे किसी के प्रति जलन, इस तरह की छोटी-छोटी गलत नेगेटिव भावनाएं, उसको कैसे निकालें, वो चीज़ करने का टाइम है। डीप सोल सर्चिंग करने का टाइम है। ज़िंदगी बदल जाएगी आपकी। पहले तो रूह कांपेगी कि क्या मैं ये हूँ, एक बार अपने आप से तो मिलिए, पता चलेगा कि आप कितने क्या हैं। <laughs> नंबर फाइव, इलेवन इलेवन देखने का मतलब angels are always with you. ये बात आप हमेशा समझ लीजिए। कॉन्फिडेंस की फीलिंग लाता है आपके अंदर ये। बिलीव करो कि यूनिवर्सल एनर्जी है और यूनिवर्सल एनर्जी में आप हैं। और सबसे इम्पॉर्टेंट ये है कि बिलीव कीजिए अपने आप को, अपने अंदर बैठे ईश्वर को, सेल्फ लव कीजिए। तो इलेवन इलेवन देखने का मतलब है कि मास्टर्स आपके साथ हैं, जीसस क्राइस्ट, ईश्वर, जो भी आप मानते हो, हाईएस्ट फॉर्म को, असेंडेंट मास्टर्स को, वो सभी आपके साथ हैं। आपके, आपके पूर्वज, आपके एंसेस्टर्स आपके साथ हैं, सदा सदा के लिए साथ हैं, ठीक है, क्योंकि आपको एंजल्स नंबर्स दिखने लग गए हैं। थैंक यू सो मच मुझे देखने सुनने के लिए और कॉन्ग्रेचुलेशंस, आप इलेवन इलेवन देख रहे हैं। It's a gateway of awakening और लाइटनिंग के लिए। तो आप ह्यूमैनिटी को सर्व कीजिए, खुश रहिए, मस्त रहिए। Bye bye.